भारतीय गणतंत्र के उपलक्ष्य पर मैं युवा प्रबोधन मंच तथा YPM Indian Kranti की ओर से सभी भारतीय बहनों और भाइयों को हार्दिक बधाई देता हूँ और भारतीय गणतंत्र और नवराष्ट्र निर्माण की दिशा इस विषय पर कुछ बातें आपके सामने रखता हूँ। हमारे देश में अंग्रेजों की हुकूमत थी। अंग्रेजों के हुकूमत के विरोध में हमारे देश में बहुत बड़ा आंदोलन चला और इस आंदोलन के दौरान कुछ मूल्य आगे आए। उन मूल्यों को हम कहते हैं स्वतंत्रता, समता, बंधुता, मानवता, न्याय। इस मूल्यों के आधार पर ही हमारे देश का संविधान बना। आज हम जो गणतंत्र दिवस मना रहे हैं समूचे देश में, वह गणतंत्र हम क्यों मनाते हैं? इसीलिए मनाते हैं कि हमारे देश का संविधान आज के दिन 1950 को लागू हुआ। यह जो संविधान है, यह संविधान हमारे देश के सभी नागरिकों को बहुत सारे अधिकार देने वाला है। और हमारे देश में संविधान के पहले जो गैर बराबरी वाली व्यवस्था थी, सामंतशाही व्यवस्था थी, उस व्यवस्था को बदलने वाले अधिकार हमारे संविधान ने दिए और हमारे देश के सभी लोगों का कल्याण होने की प्रक्रिया 26 जनवरी 1950 से शुरू हुई। हमारे गणतंत्र का उद्देश्य क्या है? जो हमारे संविधान का उद्देश्य है वही हमारे गणतंत्र का उद्देश्य है। क्या उद्देश्य है उसके बारे में जरा सोचते हैं। हमारे संविधान का प्रियम्बल यह कहता है कि हम भारत के लोग, भारत के लोग मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी, जैन, सभी जाति के, सभी धर्म के लोग, सभी भाषा बोलने वाले लोग, हम सब भारतीय लोगों को हमारा एक नया राष्ट्र निर्माण करना है। और यह जो राष्ट्र का निर्माण हमें निर्माण करना है, वह राष्ट्र प्रभुत्व संपन्न होगा, समाजवादी होगा।
धर्मनिरपेक्ष होगा और लोकतांत्रिक गणराज्य होगा। इस देश में जो लोग रहते हैं वह सभी लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय देना है। श्रद्धा, उपासना, धर्म, विश्वास, अभिव्यक्ति, इसकी स्वतंत्रता सभी लोगों को देनी है। प्रतिष्ठा और अवसर की समानता देनी है। राष्ट्र की एकता और अखंडता, इसको बढ़ाने के लिए बंधुभाव को प्रवर्धित करना है। ऐसा संकल्प लेकर हमने 26 नवंबर 1949 को हम खुद ने बनाए वाला संविधान खुद को समर्पित किया और संविधान के मार्गदर्शन पर हमारा देश तब से आज तक चल रहा है। हमारे संविधान ने हमें जो मार्गदर्शन दिया, जो आदर्श रखे, जो मूल्य दिए, उनके आधार पर पिछले सात दशक में हमने बहुत बड़ी तरक्की की है। पुरानी जो सामंतशाही व्यवस्था थी उसमें बहुत बड़ा बदलाव आया है। बहुत कुछ हासिल किया है और बहुत कुछ हासिल करना भी रह गया है। आज का दिन यह है कि क्या-क्या हासिल करना था, क्या-क्या हासिल किया है और कौन सी चीजें हासिल करने की रह गई है, इसका हिसाब किताब आज के दिन सभी भारतीय नागरिकों को करने की जरूरत है। कौन-कौन से उद्दिष्ट साध्य हुए, सफल हुए? हमारा जो आर्थिक समानता लाने का उद्दिष्ट था, वह उद्दिष्ट सफल हुआ है या नहीं हुआ है, इसके बारे में मैं यह कहूंगा कि यह उद्दिष्ट सफल नहीं हुआ ऐसा भी नहीं कह सकते और पूरी तरह से सफल हुआ है ऐसा भी नहीं कह सकते। कुछ हद तक इस उद्दिष्ट को सफल करने के लिए हमने बहुत कुछ कदम बढ़ाए हैं, लेकिन तब भी हमारे देश में आज भी आर्थिक विषमता कायम है। क्यों है? हमारे देश में आज भी शोषण व्यवस्था चल रही है। हमारे देश में जो गरीब लोग हैं, जिनको विकास का अवसर हमारी पुरानी जाति व्यवस्था ने नहीं दिया, उन लोगों तक हमारे देश का जो विकास तंत्र चल रहा है वह नहीं पहुंच सका पूरी तरह से। इसीलिए हमारे देश में आज भी बहुत बड़ी गरीबी है। हमारे देश में गरीबी को हटाने की घोषणा दी गई, उसके लिए बहुत सारी योजनाएं भी बनाई, तब भी हमारे देश में आज एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट यह बताता है कि भारत में आज भी सैंतीस करोड़ गरीब लोग रहते हैं। स्वास्थ्य सुविधाएं, अच्छी शिक्षा की सुविधाएं, पीने का पानी भी सभी लोगों को अच्छा हम नहीं दे सके और अनाज भी पूरी तरह से हम नहीं दे सके सभी लोगों को। एक तरफ पंचतारांकित होटलों में बहुत बढ़िया खाना खाने वाले अमीर लोग हैं और दूसरी तरफ हमारे देश में भूखे पेट से जीने वाले लोग भी बहुत हैं। हमारे देश में कुपोषण भी बहुत सारा कुपोषण है। एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट यह बताता है कि हमारे देश में आज भी तकरीबन 20 करोड़ लोग कुपोषित हैं। यह जो स्थिति हमारे देश में है, यह स्थिति को बदलने के लिए हमें बहुत सारे कदम बढ़ाने की जरूरत है। सरकारी खजाने से जो पैसा निकलता है वह पैसा उन लोगों तक जाने की जरूरत है, लेकिन हमारे देश में जो भ्रष्टाचारी व्यवस्था है वह व्यवस्था उन लोगों तक वह पैसा नहीं जाने देती। इसीलिए भ्रष्टाचारी लोगों को कड़े से कड़ा दंड देने की व्यवस्था हमारे देश में लाने की जरूरत है। गरीबी कैसे खत्म हो सकती है? जब तक हर आदमी के काम को सही दाम नहीं मिलता तब तक हमारे देश में गरीबी खत्म नहीं हो सकती। पूंजीपति लोगों की मुनाफाखोरी पर हम जब तक नियंत्रण नहीं लाते तब तक हमारे देश की गरीबी खत्म नहीं हो सकती।
हम कोरोना जैसी महामारी का पिछले एक साल से सामना करते आ रहे हैं। कोरोना की महामारी में क्या हुआ? हमारे देश के जो मजदूर लोग हैं, उन मजदूर लोगों का रोजगार लॉकडाउन करने से बंद हुआ, उनका जीना मुश्किल हुआ। क्यों इतनी परेशानी उनको क्यों झेलनी पड़ी? इसीलिए उनको यह परेशानी झेलनी पड़ी कि यह मजदूर लोग जिनका पेट हाथ पर है, ऐसे लोग जो काम करते हैं उस काम का सही दाम देने वाली व्यवस्था हमारे देश में आज भी नहीं है। उन लोगों का हमारे देश में आज भी बहुत बड़ा शोषण होता है, इसीलिए वह लोग गरीब है और उनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। हमारे संविधान के नीति निदेशक तत्व में संविधान ने कहा है कि आय में बहुत बड़ी विषमता नहीं होनी चाहिए। कई लोगों की आय बहुत बड़ी होती है और कई लोगों को जीने को जितना पैसा चाहिए उतना भी नहीं मिलता। ऐसी जो व्यवस्था है, इस व्यवस्था को हमें बदलने की जरूरत है। हमारे देश के लोगों की अनाज, पीने का साफ सुथरा पानी, रहने के लिए घर, अच्छी स्वास्थ्य सुविधा, अच्छी शिक्षा सभी को मिलनी चाहिए। ऐसी व्यवस्था हम जब तक नहीं लाते तब तक हमारे देश में जो आर्थिक विषमता है वह खत्म नहीं हो सकती। सामाजिक विषमता के बारे में आज क्या स्थिति है? हमारे देश में छुआछूत की, की व्यवस्था ने हमारे देश के करोड़ों लोगों को बहुत ही अपमानित किया। उन लोगों के मानवीय हक छीन लिए, उन लोगों को पशु जैसा जीवन जीने के लिए मजबूर किया गया। जिस व्यवस्था में इंसान ही इंसान को अपमानित करता है, जिस व्यवस्था में इंसान ही इंसान को अछूत समझता है, जिस व्यवस्था में इंसान ही इंसान को दूर दूर धकेल देता है, उस व्यवस्था को गैर बराबरी वाली समाज व्यवस्था कहते हैं। इसी व्यवस्था ने हमारे देश में करोड़ों लोगों को दलित बनाया। यह समझने की बात है कि जन्म से कोई भी इंसान दलित नहीं होता, इंसान इंसान होता है और हर इंसान हाथ में और मस्तिष्क में ताकत लेकर आता है। मस्तिष्क की ताकत और हाथ की ताकत बढ़ाने का सभी को अवसर मिला तो सभी का विकास हो सकता है। अवसर नहीं दिया गया तो लोग पिछड़े रह जाते हैं, दलित बन जाते हैं। हमारे देश में जिनको दलित बनाया गया उन लोगों की संख्या कितनी है? 2011 की जनसंख्या के अनुसार हमारे देश में 20 करोड़ से ज्यादा लोग दलित है। जरा दुनिया के देशों की जनसंख्या देखें तो कई सारे देशों को इकट्ठा करने के बाद जितनी संख्या होती है उतनी संख्या हमारे देश में दलितों की संख्या है। इसके लिए कुछ आंकड़े मैं आपके सामने रखता हूं। जर्मनी जैसा देश, उसकी जनसंख्या 8 करोड़ से ज्यादा है। ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या, यह प्रगत राष्ट्र है, 2 करोड़ जनसंख्या है। नेपाल की जनसंख्या तकरीबन 3 करोड़ है। साउथ कोरिया की जनसंख्या 5 करोड़ है। जापान की जनसंख्या 12 करोड़ है। यह सारे देशों की जनसंख्या इकट्ठा होने से जितनी संख्या होती है उतने दलित लोग हमारे देश में रहते हैं। और इतने सारे लोगों को अछूत बनाने वाली, विकास का अवसर न देने वाली, अपमानित करने वाली यह जो विषमतावादी व्यवस्था है, यह व्यवस्था दूसरे देश के लोगों ने यहाँ नहीं पैदा की है। पीछे पीछे जाए तो यहाँ जो आर्य लोग आए थे, आर्य लोगों ने ऐसा किया, ऐसा कहा जा सकता है। लेकिन हमारे देश में जो वर्ण जाति व्यवस्था थी, इस व्यवस्था ने सामाजिक विषमता पैदा की है। हमारे देश की सामाजिक विषमता को हमें खत्म करना है। हमारे, हमें राष्ट्र को एकात्म, अखंड और प्रगतिशील बनाना है तो हमें हमारे देश की जाति व्यवस्था को खत्म करने की जरूरत है। हम जब तक जाति व्यवस्था को खत्म नहीं करते तब तक हमारा देश प्रगत देश नहीं बन सकता, एकात्म देश नहीं बन सकता। क्यों? कि जाति व्यवस्था हमें एक नहीं होने देती। जाति व्यवस्था आपस में नफरत फैला देती है। यह नफरत फैलाने वाली, लोगों को विभाजित करने वाली यह जो जाति व्यवस्था है, इसको खत्म करने का कार्यक्रम हमें एक नंबर पर लाने की जरूरत है। और जाति व्यवस्था का अंत करने के लिए, उसे खत्म करने के लिए हमें कुछ दिन तक प्रबोधन करके, लोगों की मानसिकता तैयार करके हमें हमारी संसद में अंतरजातीय विवाह अनिवार्य करने का कानून लाने की जरूरत है। ऐसा कानून लाया तो लोग अंतरजातीय विवाह कर सकेंगे। पहले उसे प्रोत्साहित करना चाहिए, बाद में अंतरजातीय विवाह करने के लिए कानूनन बाध्य करना चाहिए। एक न एक दिन ऐसा करना ही चाहिए, क्योंकि जाति व्यवस्था निसर्ग ने नहीं पैदा की है, वह इंसान ने पैदा की है। इसीलिए इंसान को ही जाति व्यवस्था को खत्म करने के लिए ऐसे कोई कानूनी कदम उठाने की जरूरत है। हमारे देश में सामाजिक विषमता जो है, जाति व्यवस्था खत्म करने से ही खत्म हो सकती है। हमारे देश के सभी लोगों को राजनैतिक न्याय भी देना है। हमारे देश के लोगों को राजनैतिक न्याय देने के लिए अपने संविधान में बहुत सारे प्रावधान किए हैं। उस प्रावधान की वजह से कई सारे सत्ता वंचित लोगों को राजनैतिक सत्ता में आने का अवसर जरूर मिला है। तब भी हमारे देश में राजनैतिक समानता आई है, राजनैतिक न्याय प्रस्थापित हुआ है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। इसीलिए नहीं कहा जा सकता कि आज भी चेहरा बदलकर पुराने जमाने के सामंतवादी लोग प्रजातंत्र में काम करते हैं। अपने ही हाथ में राजनैतिक सत्ता रहनी चाहिए, ऐसी सोच रखकर वह लोग काम करते हैं। और जो जाति के लोग, जो समूह के लोग आज तक सत्ता में नहीं आ सके, उनको सत्ता में नहीं आने देते हैं। यह स्थिति को हमें बदलने की जरूरत है और इस स्थिति को बदलने के लिए भारतीय संविधान ने जो बहुत सारे प्रावधान किए हैं, उस प्रावधान पर सत्ता वंचित लोगों को ही अमल करने की जरूरत है। अपने राजनैतिक हक के लिए आगे आने की जरूरत है। और हमारे संविधान ने हमें जो मताधिकार दिया है, वह मताधिकार का सही उपयोग जब तक हमारे देश के सत्ता वंचित लोग नहीं करते, तब तक हमारे देश में राजनैतिक समानता नहीं आ सकती। दूसरी चीज यह है कि हमारे देश में राजनैतिक समता लानी है तो हमारे देश में जो धनतंत्र चल रहा है, गणतंत्र के अलावा, जनतंत्र के अलावा हमारे देश में आज जनतंत्र च-, धनतंत्र चल रहा है। और यह जो धनतंत्र चल रहा है, इसको काबू में लाने के लिए, इस पर नियंत्रण लाने के लिए हमारे देश में बहुत सारे चुनाव सुधार करने की जरूरत है। धन शक्ति बहुत बढ़ रही है, लेकिन जनशक्ति बढ़ने की जरूरत है। जनता का कल्याण करने के लिए जीवन अर्पित करने वाले सच्चे लोगों को आज प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा, सत्ता में भागीदारी नहीं मिल रही, धन शक्ति की वजह से ऐसा हो रहा है। इसीलिए इस पर नियंत्रण लाने की भी जरूरत है, ऐसा कानून करने की जरूरत है। ऐसा किया तो हमारे देश में सभी को राजनैतिक न्याय मिल सकता है। हमें हमारे राष्ट्र को प्रगत करना है, एकजीव करना है और उसके लिए कुछ महत्वपूर्ण चीजों पर हमें ध्यान देने की जरूरत है। यह जो ध्यान देने की चीजें हैं उसके बारे में कुछ बातें मैं आपके सामने रखूंगा। हमारे देश को प्रगत राष्ट्र बनाना है तो हम सारे भारतीय लोगों को एक पहला काम करना पड़ेगा, वह हमारे देश में मौजूद जो है अंधविश्वास, वह अंधविश्वास को हमें खत्म करने की जरूरत है। क्योंकि जिस देश में अंधविश्वास रखने वाले लोग ज्यादा पैमाने पर रहते हैं, उस देश में नया विचार नहीं किया जा सकता, उस देश में नया अनुसंधान नहीं हो सकता और वह देश अच्छी तरह से तरक्की भी नहीं कर सकता। अंधविश्वास में अमानुषता होती है। जो लोग अंधविश्वास रखते हैं वह लोग रूढ़ी परंपराओं में बह जाते हैं, देवी देवताओं के नाम पर फजूल का खर्चा करते हैं। हमारे देश में करोड़ों रुपयों का खर्चा अंधविश्वास पर होता है। अंधविश्वास में अमानुषता होती है, क्रूरता होती है, शोषण भी होता है। इसीलिए हमें अंधविश्वास को जड़ से खत्म करने की जरूरत है, बुद्धिवाद को बढ़ावा देने की जरूरत है और अंधविश्वास खत्म करने के लिए हमारे देश में जो राजनेता है वह राजनेता लोगों को भी अंधविश्वास से बाहर आने की जरूरत है। जो चीज से अंधविश्वास को बढ़ावा मिलेगा उस चीज में, उस काम में राजनेता ने सम्मिलित नहीं होना चाहिए, उसको बढ़ावा नहीं देना चाहिए। अंधविश्वास खत्म करने के लिए बुद्धिवाद को बढ़ावा देने की जरूरत है, बहुत बड़ा प्रबोधन करने की जरूरत है। और दूसरी चीज यह है कि हमारे देश में विज्ञानवाद को बढ़ावा देने की जरूरत है। जब तक हमारे देश में विज्ञानवाद को बढ़ावा नहीं मिलता, तब तक हमारा देश सही मायने में तरक्की नहीं कर सकता। जिस देश के लोग बुद्धिवादी, विज्ञानवादी होते हैं, उस देश के लोग नया कुछ कर दिखाते हैं। बुद्धिवादी, विज्ञानवादी लोग ही कुछ अनुसंधान कर सकते हैं, कुछ नया निर्माण कर सकते हैं। हमारे देश के सामने जो समस्याएं हैं, जो कठिनाइयां हैं, उस समस्याओं को सुलझाने के लिए, कठिनाइयों को सुलझाने के लिए विज्ञान, विज्ञान तंत्रज्ञान में अनुसंधान करके नई चीजों का निर्माण करने की जरूरत है। वैज्ञानिकों ने हमारी मानवता पर बहुत बड़ा एहसान किया है। क्या एहसान किया है? वैज्ञानिकों ने नया-नया अनुसंधान करके विज्ञान तंत्रज्ञान ज्ञान के माध्यम से बहुत कुछ नया निर्माण किया, इंसान का दुख कम किया, इंसान का कष्ट कम किया, असंभव को संभव बनाया। हमारे देश में बहुत सारी महामारी आती थी, अभी भी कोरोना की महामारी आई है। कोरोना की महामारी पर मात देने के लिए अनुसंधानकर्ताओं ने, वैज्ञानिकों ने ही काम किया और नई वैक्सीन आई। धीरे-धीरे कोरोना की बीमारी भी खत्म होगी। इसके पहले अलग-अलग महामारी पर मात देने का काम हमारे वैज्ञानिकों ने ही किया है।
बहुत सारी चीजें दी वैज्ञानिकों ने, लेकिन वैज्ञानिकों का जितना सम्मान करने की जरूरत है उतना सम्मान हम नहीं करते हैं। इसीलिए हमारे देश की नई पीढ़ी के सामने हमें वैज्ञानिकों का आदर्श रखने की जरूरत है। और पूरी दुनिया की मानवता के लिए वैज्ञानिकों ने जो काम किया वह काम बार-बार लोगों के सामने रखने की जरूरत है। विज्ञान और वैज्ञानिकों को हमें सांस्कृतिक प्रतिष्ठा देने की जरूरत है। जब हम वैज्ञानिकों को सांस्कृतिक प्रतिष्ठा देंगे, उनके आदर्श नई पीढ़ी के सामने रखेंगे, तो इसका परिणाम यह होगा कि हमारी नई पीढ़ी को हम भी वैज्ञानिक बनेंगे, हम भी कुछ नया अनुसंधान करेंगे और नए अनुसंधान के माध्यम से देश के सामने जो अलग-अलग समस्याएं हैं उन समस्याओं को सुलझाने के लिए हम काम करेंगे। ऐसी सोच नई पीढ़ी के मन में पैदा हो सकती है। इसीलिए हमें विज्ञानवाद को बढ़ावा देने की बहुत ही जरूरत है। हमारे देश को जो चीज आगे नहीं बढ़ाने, बढ़ने देती वह और एक चीज है, वह है धर्मांधता। उस धर्मांधता को भी हमें खत्म करने की जरूरत है। हमारा देश किसी भी धर्म पर नहीं खड़ा है, हमारा देश सेक्युलरिज्म पर खड़ा है। सेक्युलरिज्म एक सभी लोगों को इकट्ठा लाने वाला, सभी लोगों को एकात्मक करने वाला दर्शन है। वह एक महत्वपूर्ण तत्व है। इसीलिए धर्मांधता से सभी लोगों को बाहर आने की जरूरत है। धर्मांधता किसे कहते हैं? जो लोग ऐसा मानते हैं कि हमारा धर्म ही सही है और दूसरों का धर्म गलत है, और ऐसी सोच रखकर जो लोग दूसरे धर्म के लोगों की नफरत करते हैं, उन लोगों को धर्मांध कह सकते हैं। ऐसी धर्मांधता हमारे देश में बहुत बड़े पैमाने पर बढ़ रही है। इस धर्मांधता को खत्म करने की जरूरत है।
हम पहले भारतीय है और बाद में भी भारतीय ही है, ऐसी जो सोच हमारे संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने हमारे देश के सामने रखी थी, यही सोच को स्वीकारने की जरूरत है। और इसी सोच का स्वीकार करके हमारे देश की धर्मांधता को हम खत्म करते, कर सकते हैं। धर्म हर व्यक्ति की निजी बाब है। निजी मामले में धर्म उपासना जो रखनी है वह आप रख सकते हैं, लेकिन सार्वजनिक जीवन में उसे नहीं लाना चाहिए। और जाति, धर्म, वंश, पंथ इसके आधार पर विभेद नहीं करना चाहिए। धर्मांधता को खत्म करने के लिए भी हमारे देश में बुद्धिवाद को, विज्ञानवाद को बढ़ावा देने की जरूरत है और सेक्युलर सोच मन मन में बढ़ाने की जरूरत है। हमारे राष्ट्र का निर्माण करना है तो हमें हमारे देश में संविधान संस्कृति का निर्माण करने की जरूरत है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण विचार है। संस्कृति हम किसे कहते हैं? जो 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 पुरानी बातें हैं उन सब पुरानी बातों को हम संस्कृति कहते हैं और वह पुरानी बातों में ही डूबे रहते हैं। पुरानी बातों में जो जो अच्छी बातें हैं, जो वर्तमान में भी काम में आ सकती है, जो कालबाह्य नहीं हुई है, उसके बारे में मुझे कुछ नहीं कहना है। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हमारे संस्कृति में मौजूद है कि आज के वर्तमान का और उसका कोई भी संबंध नहीं है। उसमें हम हमारा समय बर्बाद करते हैं। इसीलिए हमारे देश की संस्कृति का विकास करना है और विकास करके हमें संविधान संस्कृति का निर्माण करना है। हमारे देश का संविधान सिर्फ हमारे देश की राजनैतिक व्यवस्था में बदलाव लाना नहीं चाहता, केवल सिर्फ आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था में बदलाव नहीं लाना चाहता, बल्कि हमारे देश की संस्कृति में भी बदलाव लाना चाहता है।
हमारे संविधान में नई संस्कृति निर्माण करने की बहुत बड़ी वैचारिक ऊर्जा है। उस ऊर्जा को लेकर हमें संविधान संस्कृति का विकास करने की जरूरत है। यह विकास करने के लिए हमारे देश के शासनकर्ताओं को भी कुछ काम करने की जरूरत है। हमारे देश का प्रियम्बल नवराष्ट्र निर्माण का बहुत बड़ा ध्येयवाद है। प्रियम्बल में जो सोच है, प्रियम्बल में जो मूल्य है, वह मूल्य जन जन तक ले जाने, लेकर जाने की जरूरत है। इसीलिए घर घर में प्रियम्बल जाना चाहिए, घर घर में संविधान जाना चाहिए और इसीलिए सरकार को सस्ते दाम में संविधान लोगों को देने की जरूरत है। दूसरी चीज यह है कि हमारा गणतंत्र दिवस, हमारा संविधान दिवस बहुत बड़े पैमाने पर हमारे देश के लोगों ने उसमें सम्मिलित होने की जरूरत है। इसके लिए भी हमें काम करना है। मैं भारत सरकार के सामने, सभी प्रांतों के सरकार के सामने संविधान संस्कृति का विकास करने के लिए कुछ मांगे आज के शुभ अवसर पर रखता हूं। मांग क्रमांक एक है कि संविधान दिवस हमारे देश में कम से कम 10 दिव-, दिवस तक संविधान जागरण महोत्सव के रूप में मनाने की शुरुआत करें। हमारा संविधान हमारे राष्ट्र का धर्म ग्रंथ है, सबसे श्रेष्ठ ग्रंथ है। इसीलिए सभी लोगों को संविधान की मालूमात होनी चाहिए। इसीलिए सभी पाठ्यक्रम में, चाहे विज्ञान वाली, विज्ञान वाला पाठ्यक्रम हो, वाणिज्य वाला पाठ्यक्रम हो, मेडिकल वाला पाठ्यक्रम हो, इंजीनियर, इंजीनियरिंग पढ़ाने वाला पाठ्यक्रम हो, सभी पाठ्यक्रम में कम से कम एक अध्ययन पत्रिका संविधान की होनी चाहिए। इसका प्रावधान जरूर करने की जरूरत है। दूसरी चीज यह है कि हमारे देश का जो मीडिया है वह मीडिया आज भी संविधान के बारे में जितनी बात करनी चाहिए, संविधान मूल्यों के बारे में जितनी बात करनी चाहिए, उतनी बात आज भी नहीं की जा सकती। हमारे संविधान के तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है। साल के हर दिन संविधान पर बात की जा सकती है। मैं तो ऐसा कहूंगा कि हर रोज संविधान का प्रियम्बल सभी मीडिया में से लोगों तक पहुंचाने की जरूरत है। ऐसा कंपलसरी करो, ऐसा किया तो मीडिया संविधान के बारे में काम कर सकता है। संविधान के बारे में देश में जो लोग काम करते हैं, संविधान जागरण के बारे में जो लोग काम करते हैं, उनको प्रोत्साहन देने की जरूरत है। ऐसा करने से हमारे देश में संविधान संस्कृति को बढ़ावा मिल सकता है। संविधान संस्कृति को बढ़ावा मिलने के लिए हमारे देश के विचारक, हमारे देश के साहित्यकार, हमारे देश के संगीत क्षेत्र में काम करने वाले लोग, चित्रकला क्षेत्र में काम करने वाले लोग, शिल्पकला के क्षेत्र में काम करने वाले लोग, सभी लोगों को अपनी अपनी कला के माध्यम से संविधान मूल्यों का प्रसारण करने की जरूरत है। जब हम ऐसा काम करेंगे तब हम जो जाति में बंदिस्त है, धर्म में, वंश में, पंथ में, भाषा में बंद है, इससे हम बाहर, बाहर आ सकते हैं। इसीलिए संविधान संस्कृति को बढ़ावा देने की जरूरत है। शोषण व्यवस्था को हमें खत्म करने की जरूरत है। शिक्षा क्षेत्र पर खर्चा बढ़ाने की जरूरत है। अभी नई शिक्षा नीति में पहले जो कम था वह बढ़ाकर छह प्रतिशत हिस-, हिस्सा शिक्षा क्षेत्र पर करने का प्रावधान किया है। मुझे लगता है कि यह भी कमी है, कम ही है। कम से कम राष्ट्रीय बजट का दस प्रतिशत हिस्सा शिक्षा क्षेत्र पर खर्च करने की जरूरत है। और हमारे देश में गरीब लोगों को अलग शिक्षा, कम क्वालिटी वाली शिक्षा, अमीर लोगों के बच्चों को अलग शिक्षा, ऐसी जो स्थिति पैदा की है उसमें बदलाव लाने की जरूरत है। और सभी भारतीय नागरिकों के बच्चों को अच्छी क्वालिटी की शिक्षा देने के लिए हमारे देश में शिक्षा का बजट बढ़ाने की जरूरत है।
औद्योगिकरण को तो हम बढ़ावा दे ही रहे हैं, उसे और बढ़ावा देने की जरूरत है। लेकिन औद्योगिकरण में बहुत बड़ी प्रादेशिक विषमता है। जिन क्षेत्रों में औद्योगिकरण नहीं हुआ है उन क्षेत्रों में भी औद्योगिकरण बढ़ाने के लिए बहुत बड़े कदम उठाने की जरूरत है। और हमारे देश में जो बेरोजगारी है वह बेरोजगारी को भी खत्म करने की जरूरत है। हर हाथ को, हर मस्तिष्क को काम देने की जरूरत है। एक रिपोर्ट कहता है कि पिछले 35 सालों में आज हमारे देश में बेरोजगारी ज़्यादा बढ़ी है। हमारे देश में किसान जैसे आत्महत्या करते हैं वैसे हमारे देश के बेरोजगार भी आत्महत्या कर रहे हैं और यह चीज़ बहुत गंभीर चीज़ है। इसीलिए रोजगार के अवसर बढ़ाने की जरूरत है। हर हाथ को, हर मस्तिष्क को काम देने की जरूरत है। सभी को काम मिला तो सभी का जीवन सुखी हो सकता है। विज्ञानवाद बढ़ा, समता पैदा हुई तो हमारे गणतंत्र का जो उद्दिष्ट है वह उद्दिष्ट तक हम जा सकते हैं। इसीलिए हमारे देश के सरकार को, हमारे देश के सभी लोगों को गणतंत्र का और हमारे देश का बुद्धिवादी, विज्ञानवादी, एकात्म, भेदाभेद विरहित, शोषण विरहित प्रगत राष्ट्र बनाने का जो उद्दिष्ट है वह उद्दिष्ट साध्य करने के लिए सभी भारतीय नागरिक भाई और बहनें काम करेंगे, ऐसी अपेक्षा करके मैं मेरी वाणी को यहाँ विराम देता हूँ और फिर एक बार गणतंत्र की सभी लोगों को शुभकामनाएं देता हूँ। धन्यवाद।